आज हमारा जो कंसेप्ट है दस सुनहरे नियम, दस अमत विने, टैन गोल्डन रूज, पहला हमारा केवल समढ, यानि समढ संग में केवल समढ ही आ सकते हैं, दूसरा है, चंदा कभी नहीं, यानि समढ संग कभी भी चंदा ना लेगा ना देगा पबलिक से, तीसरा है, जाती अभ्यास कभी नहीं, समढ संग में ना पहले कभी जाती थी, ना भारत में जाती थी, जो आजकल चलती है और ना ही कभी आगे इसका अभ्यास होगा, और चौ जिसको आज यहां बाचित करेंगे केवल संगवाद, पांचवाँ है पद, पतिष्ठा, मंच, माला कभी नहीं, छटा है पंजीकरण कभी नहीं, यानि कि रेइस्टेशन, पंजीकरण बैंक अकाउंट समढ संगा कभी नहीं खुलेगा, संगादी से सबसे उपर, यानि संग क में कभी नहीं जाएगा, सीधे रूप में, ये बात पूरी तरह से आठ में, गोल्डर लूडूर में आती है, संग घातक की बापसी संग में कभी नहीं, और दस्वा है, उपरोक्त नौविने संग का आधार है, ये ना कभी बद्दे जाएंगे, ना खतम किये जाएंगे, ना मानने किये जाएंगे, इसमें जो चौथा नियम है, केवल संग बाद, क्योंकि जो लोग संग चलाते हैं, दुनिया में जिन लोगों ने भारत से संग के नियम और संग पे चलना और संग की ताकत और संग कितना सफल है, ये जान लिया, ये समझ लिया, वो लोग सग सार पर हम लोग जिनका संग था और जो संग के मालिक थे प्रकरती के सुरू से क्योंकि संग को प्रकरती ने बना के दिया और हमने इसको बड़े अच्छी तरीके से चलाया बुद्ध से पहले बुद्ध के समय बुद्ध के बाद पर अभी हम उसको कुछ सालों से करीब 400-500 सालों से पूरी तरह से भूल चुके हैं संग जब भी टुकडों में बटेगा उन टुकडों का नाम संग्ठन होगा संग्ठन का जो साब्दिक अर्थ है पाली के अंदर संग संग रह के जिन में ठंती है यानि की दो चीजें परसपर अगर संग रहती हैं या संग में रहती हैं उन में ठंड की आवाज आती है जग्र की आवाज आती है आपस में तक्राने की आवाज आती है तो उसको बोलते हैं कि ये संग ठन रही इसलिए ये कहाव चलती है कि इन में आपस में ठनी हुई है यानि कि ये आपस में लड़ रहे हैं इन में आपस में आवाज है दो बत्रों में भी जब ठन जाती है तो अबाज आती है तो साथ-साथ रहनी वाली चीज़ें जो भी है वो उनमें आपस में ठनती है उसको संग्ठन बोलते हैं वैसे ही जब संग में रहने वाले लोग आपस में ठनने शुरू जाते हैं उनमें आपस में ठनी शुरू हो जाती है तक्रार शुरू हो जाती है लडाई शुरू हो जाती है तो फिर वो संग्ठन में बदल जाते हैं और ऐसे तना तनी और ठना वाले बहुत सारे लोग हो सकते हैं बहुत सारे गुरूप हो सकते हैं बहुत सारे संग्ठन हो सकते हैं अल इस टुकडों में तूट गया और उन टुकडों को जाती कहा लिया और उन जातियों में समय आपस में ठंती है इसलिए वो संग्थन है यानि जो जाती है वो संग्थन है लोगों के सम हुए संग्थन है और यहां बात नहीं रूखी तो फिर वो आगे तनातनी उनमें हुई औ उन्होंने फिर संग्ठन के नाम से ही छोटे-छोटे-छोटे-छोटे गुरुप बना लिए और हर जगे बनाए चाहे वो धंवे में बनाए चाहे वो सरकारी करमचारियों में चाहे वो यूबाओं में बने चाहे वो महिलाओं में बने चाहे वो बुद्धी जीवियों में ब यह होते हैं जो उनके ठिकाने होते हैं उनमें हो चाहें राजनिनीती में हो चाहें सामाजिक संग्ठन में सभी के अंदर 29 लाग टुकड़े फिर हुए और यह टुकड़े रुकेंगे नहीं यह टुकड़े लगातार लगातार बढ़ते चले जाएंगे कोई आदमी जो संग् में बीच की कुर्सी पे भाशन देता है जिसको भाशन की बिमारी पड़ गई है जो मंच और माला माइक और पद और प्रतिष्टा का लाल्ची हो गया है मांसी की रूप से बिमार हो गया है या जिसको लगता है कि वही करांती करेगा और करांती की परसंसा और उसका नाम अमर हो जाएगा सुने रेक्ष्रों में और वो इत्यास में लिखा जाएगा जो इस लाजसा में काम करते हैं कि उनके जीते जी मूट्या लगेंगी और बाद में उनकी मूट्या लगेंगी लोग उन्हें पूजेंगे ऐसे जितने भी लोग हैं जो संग्ठनों में काम कर रहे हैं वो इतने बिहोस हैं कि उनको ये पता ही नहीं है कि संग्ठनों से तो परणाम ही नहीं आ सकता संग्ठनों के परणाम तो टूटे हुए टूटे हुए टूटों के जैसे आते हैं जैसे टूटों के परणाम होते हैं वैसे संग्ठनों के होते हैं उनकी नियत कि उनका लास्ट जो परड़ाम है वो तूटना ही है और वो हमेसा अपने आका को सर्व करते हैं वो हमेसा उसको सर्व करते हैं उसकी सेवा करते हैं उसको बढ़ाते हैं जिनको वो दुस्मन दुस्मन कहते हैं यानि कि वो संख्रम जब काम करते हैं तो दुस्मन का ही काम करते हैं और दुस्मन ह लोग हैं, जो धमिक लोग हैं, जो पैसे अर्थ का काम करने वाले लोग हैं, जो लड़कों के दलबल हैं, या जो सादू संतों के डेरे हैं, या जो सामाजिक संथन हैं, उनकी हिस्ट्री को उठा ले, अच्छी तरह से विश्टेशन कर ले, तो वो ये पाएगा कि संथन जैस कि तो अधिका चले गए खूब अच्छी तरह से सको अनलेसिस कर ले कोई भी पार्टी कोई भी मत कोई भी धंकी कोई भी मठादीज कोई भी जो धंगे संग्ठन है वो या कोई दलबलों का संग्ठन है वो या जो कोई संग्थनवाद को जानी नहीं पाए हमारी लोग संग्थनवाद में लग रहे हैं संग्थनवाद का कोई परियावाची सब्द नहीं है पर संग्थनवाद के जो अपोजिट सब्द है संग्ठनवाद उसके बहुत सारे परियावाची सब्द है अगर हम यह कहें कि प्रधानवाद है तो वो भी संग्ठनवाद है व्यक्तिवाद है तो वो भी संग्ठनवाद है नेतावाद है तो वो भी संग्ठनवाद है जो यह कारेकारी बनती है नेताओं की और पदादिकार और संख्थरभाद और संघ्बाद दौनों ही एक दूसरे के अपोजट है जबभी संऺ टूटे गा उसके छोटे छोटे टुकुकरे होंगे तो पैदा होंगे और जब भी संग्षंठर क्विक ठ्द मेंगे तो संघ्च पैसीद होगा यह एक dlूसरे फिवर में कभी नहीं आ सकते और संग के परणाम हमेसा हमारे फिवर में आएगे क्योंकि संग्धन जो चलता है वह मनुवाद मनुस्मर्टी राजाबाद प्रधानवाद एकलवाद मेतावाद व्यक्तिवाद का आधर चलता है और इसके परणाम मनुस्मर्टी को ही जाएंग क्योंकि मनुस्मर्टी का जो इस्ट्रक्चर है जो संग के अपोजिट इस्ट्रक्चर है उसमें व्यक्ति प्रधान होता है और व्यक्ति को बहुत ऊपर तक चड़ाया जाता है आप अगर पुराने जो किताब हैं जो किताब हैं उनमें देखोगे तो उनमें व्यक्ति पू होता है उसका एक राजगुरु होता है उसका एक मंत्री होता है और उसके कुछ दरवारी होते हैं जनता की उन ना कुछ देना है जो कर के रूप में देना है और पिड़जा की कोई सुनवाई नहीं होती पिड़जा से कभी नहीं पुछा जाता कि राजा अच्छा है या नहीं है ये मंत्री अच्छा है या नहीं है दरवारी अच्छे है या नहीं है या दरवार में क्या हो रहा है या क् राजा की एक्षा है उसकी कार्यां करता कार्या करेकर में रहता है वहां नट्टी या डानस करती रहती है दर्वार के अंदर होता रहता है सराव बहुरुएं नाचने गाने वालों को कभियों को यही दरवार के राजकाज और ठाट आपने पूरी कहानियों में किसों में सुने हो इसलिए जो मनुस्मर्थी पर अधारित इस्ट्रक्चर है वही इस्ट्रक्चर हमारे लोगों ने पकड़ लिया और उसको लेके वो पूरी तरह से घूम रहे हैं उनको तो बिचारों को यह भी नहीं पता है कि जो इस्ट्रक्चर पर वो काम कर रहे हैं यह व्यक्ति बाद प्याधरित काम है प्रधान बाद प्याधरित काम है यह संधर बाद प्याधरित काम है यह तो हमारा इस्ट्रक्चर हाई नहीं उन 29 लाख लोगों को जब ये बात बताई जाती है, तो उनके तोते से उड़ जाते हैं, उन्हें दिन में चांदतारे दिखाई दे जाते हैं, इसका कोई जबाब नहीं है, पर चुकि वो उसमें इतने लिप्त हैं, उस चंदे में, उस प्रधानी में, उस प्रतिष्टा में, वो आपकी बात सुनेंगे नहीं और वो लगाता लगाता इसका विरूद करेंगे और ऐसे ऐसे धान लाएंगे कि बावा साब में संग्ठन बनाए इन्हों ने बनाए पर बुद्ध तक नहीं जाएंगे वो जो महापुरसों ने जो बनाए हैं मठवट बनाए हैं उन तक जाएंगे पर बुद्ध तक न हैं तो आधा धुरा कोड़ करते हैं बावा साब को कहते हैं कि बावा साब ने कहा कि संग्ठर में रहो पर यह नहीं कहते कि बावा साब ने ये कहा है कि और्गनाईज रहो और्गनाईज का मतनब होता है एक organization बनानी है और सारे लोग उसी के अंदर आने है और नाइज होना एकटे होना है नेता नहीं बनाना है ऐसा बावा साब ने व्यक्ति पूजा के लिए और हीरो सिप के लिए पूजा से मना किया हुआ है जितने भी हमारे संत आये उन्होंने हीरो के लिए नायकबाद के लिए ख के जश्ट उलटा करते हैं और तर्क यो कि पैसा मिल जाता ना जो संत है जो महापुरुस है जो हमारा ज्यानी है नाम का कुछ बना बुनू के और फिर वो मनुर्ण पर आधारत उसका खड़ा कर लेते हैं और उसकी पूजा स्थार्ट और पैसा कमाना सुख कर देते हैं और पैसे कमाने वालों का गैंग बन जाता है, जो कि आपको ना सोचने देगा, ना आपकी बात का जवाब देगा, व्रकाना आपको पिटाई भी करेगा अगर आप ऐसी बात करेंगे तो. इसलिए संगभाद में और संग्ठरबाद में जविन असमन करते है बावा साब ने जो देश चलाने के लिए आदेश दिया और जो पारित करवाया आदेश जो वहां सम्धान सवा में बात रखी और उनको समझाया उनको मोटिवेट किया उनके सवालों के जवाब दिये तो संगभाद को लेके आए संगभाद को लेके नहीं आए लोगों को लगता होगा कि एक पढ़ान मंतरी होता है एक राष्टपती होता है और कुछ मंतरी होते हैं दरवारी होते हैं पर लोगों को ये नहीं पता कि उनको चुनने वाले लोग हैं इसलिए लोग को पुराने सम होती है लोक सभा होती है यानि कि लोगों की सभा है वो लोग एक व्यवस्था को चलाने की यह नियम नुसार यानि संग की नियम नुसार एक चुनते हैं जिसको आप यह कह सकते हैं कि यह संग बेस की चुनाब रही है, यानि कि आप पार्टियों को वोट देने लगे, पर पार्टियों को वोट देने की जब नहीं है, आपको व्यक्ति को वोट देना चाहिए, क्योंकि लोग चुनना है, आपको प्रतिनी दी चुनना है, पार्टी नहीं चुननी है, ये संगवाद में और जो संग्ठनवाद है उसके बहुत बारीग बारीग सेंटर हैं पर लोग अभी चोकि समझ संग में जो संग्ठनवाद है इसको समझ रहे हैं और जो समझ रहे हैं वो इसके काम कर रहे हैं जिसलिए काम तेजी से करने की जरूर्ट है समण संग में केवल और केवल संग वाद चलेगा अगर आप समण संग में संग्ठन वाद चलाएंगे तो फिर समण संग खतम हो जाएगा तो कि समण संग नाम इसका संग है तो संग वाद ही चलेगा यह समण संग्ठन नहीं है तो समण संग है तो समण संग वाद ही चलेगा इसलिए हर एक व्यक्ति को अच्छी तरह से यह समझ लेना चाहिए कि जो संग होता है वो सबसे उपर होता है कोई व्यक्ति कोई भी व्यक्ति चाहे वो कितना ही ज्यादा इंफ्लेंशल हो चाहे वो संग के लिए कितना भी काम कर है क्योंकि वो उसका कर्म है वो उसको कम करना चाहिए संग के लिए सारे सब को डिवोड़िट होके काम दरना चाहिए पर नाम जो सब से उपर रहेगा वो संग का ही रहेगा हजारों लाखों लोगों ने पहले संग में काम किया है किसी का नाम कर सकते हैं उसको संग आदेस सब्वों पर ही है यानि सबसे उपर होता है एक वार जो संग ने आदेस पारित कर दिया कोई भी व्यक्ति किसी भी हालत में अगर संग से अपनी तुलना करता है या अपने को आजमा के देखता है कि वो संग से बड़ा है या चोटा है तो वो मूर्ख है क्योंकि संग की तुलना व्यक्ति से हो ही नहीं सकती कोई व्यक्ति अगर यहां यह चेक करना चाहे कि देखू मेरी संग में क्या हिशते क्या नहीं है तो वो संग को समझा नहीं या वो मूर्ख ह क्योंकि संग से व्यक्ति की तुलना है ही नहीं व्यक्ति हजार आओ हजार जाओ कोई से व्यक्ति आओ कोई से जाओ संग की तुलना संग से हो सकती है अगर कहीं और भी कोई संग है जो ग्रोधी विचार धरा का है तो उससे कंपरेंज हो सकता है वो भी काम का वो भी नंबर्स का, यानि कि इस संग में कितने संगी हैं, उस संग में कितने संगी हैं, ये संग कितना काम करता है और वो संग कितना काम कर सकता है, यही, संग के अंदर, संग बाद के अंदर कभी भी पूजी बाद नहीं आ सकता है, पूजी बाद संग बाद के लिए जहर होता है, कल को अगर यहां कोई व्यक्ति ऐसा आ जाए जो बहुत बड़ा धन्ना सेट हो या जो विरोधी जो लोग हैं उनका पाला पोसा हो और यहां आके वो संगबाद में पूझी बाद की घुडगान करने लगे वो कहने लगे कि मैं इतना पैसा दला दूँगा या इतना पैसा मैं महां से ले आँगा या इतना पैसा ले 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 या संगो को बैपार करना चाहिए या संगो को पैसा कमाना चाहिए या संगो को इतना इन्वेस्ट करना चाहिए या संगो का ऐसा पैसा कोई खजाना होना चा चाहिए, यह संग का एक ऐक औरोंट में लाक़ क्रोडर होना चाहिए, यह संगों को जो पूजीवाद के लोग है, उनको मदद पनी चाही है, दो कि शंब और मैं अगर पूजीवाद आएगा, तो into-sahid-tirmay और उससे पहले कहीं कोई ऐसी घटा नहीं है जबके पैसे ऊ को लेके या पूंजी को लेके को जगड़ा या कोई बात या कोई जिक्री भी हुआ और लोगों ने एक दूसरे को दान दिया नोगों ने एक बैसे को दिया वर एक धूसी है जो खर्चा होता है लोग अपने आप करते हैं जो सामुई खर्चा होता है उसे संगी लोग कोई भी विस्ता बना के अपने आप सुरू कर देता है उसका हिसाब देता है और बात वहीं खत्म हो जाती है यानि कि ऐसा नहीं है कि संग ने कोई पोशाध्यक्ष बनाय हुआ है या संग ने कोई नियम बना रखा है कि इतना पैसा चाहिए इतनी पूझी चाहिए या इसके बिना काम नहीं चलेगा या पैसा पहले है या हमें बिना पूझी कि हम मर जाएंगे दुनिया में जो पैसा है और जो पूझी है वो बाद में आई ह लोग पहले आए अगर पैसे से लोग बचते होते या पैदा होते तो लोग पैदा ही नहीं होते क्योंकि संग बाद को जो खतम किया है वो पूझी बाद की जो रचना है वो हमारी नहीं है वो पूझी बाद की जो चचना है वो यूरोप की है और यूरोप के लोगों ने पू पिसलेनी को उमीं सनी देते थे कंपड़ा किसी के पास कुछ है तो अमिल गया ऐसे हम लोग protection क्याकदे थे पर कभी यहांए वहां जो काबा है उससे पहले यहुदियों में मिलते हैं जहां वो ब्याज विया करते थे और ब्याज बाकादेश निये मुहम्मद साब ने ब्याज का नियम खत्म कर दिया था क्योंकि ब्याज का नियम एप्राकर्टिक नियम है बिना महरत का नियम है इसलिए वो खत्म किया गया भारत के अंदर तो वहां के यर्जरुसलाम के लोग हैं उन्होंने ये सिधान तो सीखें हैं कि जो नैसल सिधान यहां के रहें यह जो संगबाद है इस संगबाद के बहुत बारिक बारिक चीना है कोई व्यक्ति अगर संगबाद में रहता है और वो संगबाद में काम करके यह कहता है कि मैं एक स क्योंकि फिर वो संग बाद में नहीं है फिर वो घटक बाद में चला जाएगा तो वो बोजा होता है ये बोजा कैसे आप समझते हैं इसको समझ ये कि जैसे पूरा सरीर होता है और पूरा सरीर आपस में जोड़ा हुआ होता है तो सरीर की दो चीजिया आपस में जोड़ी हु को चलाना कैसे मुह को कैसे चलाना है आवाज कैसे निकालनी है यह जो होता है यह हमारा सिस्टम electricity की लाइन जिसको तंतरी का बोलते हैं वो electricity की यानि बिजली के तार हमारे सरी में पूरे में होते हैं अगर हम किसी का बिजली का सर्कृट यानि तंतunted का काट दें और खोन की नलियां ना काटें तो वो सरीर का जो अंग है अंग तो रहेगा पर उसको उठाना हैं, चलाना हैं, क्या फ़राना हैं, क्युक्रिक्श अपनने उसके जो controlling सिस्टम में काट दिया जिससे वो जुड़ा हुआ था, तो फिर आप उस हात को या उस हिस्छे को उठानी पाओगे इसको लखवा बोलते हैं यानि लखवे में सरीड़ चलता रहता है पर वो सरीर मन के कंटॉल में नहीं रहता आप उस हात को या लखवा गरस्ता अंगों को चला नहीं सकते वो दूसरे हाथ से अगर एक हाथ खराब हो जाए तो दूसरे हाथ से उठा के रखा जाता है यानि वो खुद नहीं उठा सकता वो दूसरे हाथ पर सरीर पर बोज हो जाता है वैसे ही संग वाद में अगर पूरा संग है और कुछ लोग इसमें घटक बनाएं कुछ अलग-अलग तरह के घटक बनाएं और वो घटक कमांड में ना रहें यानि कि संग की कमांड में ना रहें और अलग से कमांड बनाएं तो वो संग के उपर बोज है हैं वो संग का हिस्सा नहीं है वो रसत तो लेंगे वह खून की नली से ओक्सिजिन और खाना पानी तो लेंगे सरी पर वो संग के उपर बोज होते हैं उससे संग को कोई फायदा ने मशी ने हैं यह संगu की इतनी छुटी छुटी बारी क्या है जब आप जैसे जैसे संग में उत्रोगे और पूरे संगी हो जाओगे तो आपको आश्र होगा कि संग एक ऐसी परणाली है जिसका पूरे के पूरे सारी सिस्टम से और पूरी दुनिया की सारी चीजों से कमाल का समझ से है कमाल की सिमिलटी है और यह सिमिलटी बहुत अच्छ का ना ही संग का कोई मालिक हुआ है जैसे प्रकरती का कोई मालिक नहीं प्रकरती खुद की मालिक खुद है नेचर खुद की मालिक खुद है वैसे ही संग खुद का मालिक खुद होता है कोई व्यक्ति अगर ये कहे कि यहां संग का कोई मालिक है या कोई ये कहे के मालिक होगा या ये कहे के मालिक बना या कोई कहे के ये मालिक बन सकता है तो वो अभी विहोस है उसको होस नहीं है वो संग को जाना नहीं है वो अभी संखनवाद में फसा हुआ है तो कि जो संखनवाद में फसे हुए व्यक्ति हैं उनको संग में भी मालिक दिखाई देते हैं और मालिकाना हक दिखाई देता है संग की हिस्ट्री में सुसले के आज तक कोई भी मालिक नहीं है बुद्ध संग के मालिक नहीं थे संग के नायक नहीं थे पर जैसे ही बुद्ध एक्सपायर हुए और बाद में भुकूब के अंदर करताज होगा कि जैसे ही वहां नेता बनना शुरू हुआ वैसे ही संग के टुकड़े होने शुरू होगे क्योंकि संग जब फैंसला ले दिता है तो अच्छा फैंसल लेता है सामुई के रूप से सारे फैंसले अच्छे होते हैं पर जब संग्नायक आप बना देंगे और एक जादी फैसल लेगा तो उसके आस्पार जो लोग होंगे को ध्यार में रखके फैसल देता है अपने मान-सम्माल को लेके फैसल देता है इसनिये संग के अंदर अगर आठ बात आठं को रखता है तो वह संगी नहीं और वह आठ बात बहुत कमाल की हैं कि अगर कोई व्यक्ति संग में यस और अपियस ढूनता है यानि कि इज़त और बेज़ती ढूनता है या उसको महसूस करता है तो वो संगी नहीं है कोई व्यक्ति अगर यहां संग में लाब और हानी ढूनता है क्या मुझे फाइदा हुआ क्या मुझे नुक्सान हुआ क्या स्वार क्या profit हुआ तो वो व्यक्ति अभी संगी नहीं है कोई व्यक्ति अगर यहां आके सोचता है कि आज तो मैं हार गया और आज मैं जीत गया वहार गया मैं जीत गया मैं जीत गया वहार गया जैसे संग के अंदर यहां तर्क वितर्क होते है पर जो संग का सामुएक जो मत होता है वही मानना होता है तो जो संग के सामुएक निर्णे के विप्रीत में जिस व्यक्ति का मत है और वो मन में ये बात ले आए कि मैं हार गया या जो मत्र के फेवर में है और वो ये अपने मन में ले आए कि मैं जीत गया तो ऐसे दोनों व्यक्ति संगी नहीं है और संग के अंदर अगर कोई पसंसा करे और निंदा करे यानि प्रसंसा करे और निंदा करे यानि कि किसी व्यक्ति की अभी संग में रहना जानते नहीं और संग को सीख रहे हैं, संग को देख रहे हैं, और तेजी से इसको हम अपने अंदर उतार रहे हैं, तो जैसे जैसे हम उतारते जाएंगे, वैसे वैसे आपके अंदर का जो संग का बीज है, वो बेड़ बनता चला जाएगा, और फल देने सूपर देगा और वो इतने फल देगा इतने फल देगा कि आपके बच्चों से खाए नहीं जाएंगे क्योंकि संध कभी नहीं हारता दुनिया में आज तक संध कभी नहीं हारा और संधन कभी जीताना है यानि संधन कभी नहीं जीत सकता संधन को तो हार नहीं हारना पड़ेगा उसकी नियती है उसका रिजल्ट है वैसे ही संध का भी नियम है और रिजल्ट है कि उसको जीतना ही पड़ेगा उसको जीत उसके हिस्से में लिखी हुई है उसके हिस्से में कभी हार होती ही नहीं और अगर यह आठ बाते हैं जो यस औ लोग जो संग में आते हैं, वो संग दान बहुत होता है, यानि संग को पुराने समय में जो दान होता था, वो संग के लिए समय का, यानि तन का और मन का होता था, पैसे का दान नहीं होता था, बुद्ध ने कभी भी पैसे के दान के लिए नहीं कहा, और उससे बुद्ध से प होता है कि संग आपको कितनी जल्दी फल देने वाला है कोई आदमी ये कहे कि हम संगी है संगी है ना तो वो तन से संगी है ना वो मन से संगी है तो वो कोई संगी नहीं है संगी होने का ढ़ंग कर रहा है यह कहें जी हम तो आपके साथ चल सकता हो तो चल जमीन पे बैठ सकता तो बैठ और मिलके खाना खा सकता हो संग दान का तो खा सकता हो तो आ जा और अगर संग की बाद सबसे उपर मानता हो तो आ जा और अगर अपनी चलानी है तो पहले चला ले भाई कितनी चलानी है चला चुरू के पूक्ट के लिए कोई भी समच्य, समच्य नहीं होती और समच्छ के लिए हर समच्य समच्य सनग कितनी भी बड़ी समच्य हो उसको चुपकी बजाते ही कर देता है क्योंकि संग की ताकत unlimited होती है और संग्ठण की ताकत बहुत limited होती है उसके चेले संग्ठन जब तक एक नहीं होते और संग नहीं बनाते वो काम बने गा नहीं पर संग्ठन के जो लीडर है जो नेता है उनको ऐसा यकीन और ऐसा विसोाथ है कि इसे जादा बुद्धी मान कोई व्यक्ति हाँ है नहीं वो ना भावस आपको बुद्धिमान मानते हैं और नहीं संतों को मानते हैं उनका नाम जरूर लेते हैं पर उनकी बात नहीं मानते इसका मत्दा यह उनको बुद्धिमान मानते नहीं अपने आपको बुद्धिमान मानते इसलिए उनके कहने के बाब जूद भी नाम लेंगे कि सबको अखटा कर रहें और फीर आपसमें थंटी है धूसरे से और फिर संग्ठन संधं दोनों में थंटी रहती है और ठंटनाते रहते हैं और इस ठंटनाने में उन्होंने हमारा बेडा-गरग कर दिया इसलिए संग वाद में कोई कमी नहीं है कोई व्यक्ति अगर ये कहता हो कि संग वाद में कोई कमी है तो भारत के अंदर उधारन देख सकता है जिनोंने संग बनाए हैं उनके पास में सब चीज है और जिन्होंने संग्ठन बनाए हैं उनकी सारी चीज संग्वालों के पास चली गए यानि के संग्ठन वाद संग्ठन की सारी चीजे अपनी तरफ खीच लेता है जैसा मैंने पहले बताया था कि संग्ठन में जितना भी काम होगा उसकी सारी ताकत उसका सारा पैसा संग में जाएगा अनों लोगों के पाज जाएगा क्योंकि यही मनुस्वक्ती का नियम है और यही परणा माने है इसलिए 70 सालों में हमारे सारे अधिकार चलेए अगर उन अधिकारों को बचाना हैं तो हमको संगबाद को जाए तो इसके आने के लिए छुटे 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 काम करने आपने ज्यादा बड़े काम ली करने हैं लोगों से मिलना है और लोगों को संग्ठनवाद और संग्वाद का अंतर बताना है आप खुद भी सोचेंगे आपको समझना जाएगा अपने घर के ऊपर लि समढ़ समढ़ करेंगे तो उनको समढ़ संग वाद सिखाते चाएंगे बता जाएंगे और यह गोल्डन रूर स strip का रट्ठा मानने अच्छे त्रह से कूंकि यह गोल्डन रू बहुत काम आने वाले हैं आज चौथा गोल्डन रूल है तीन पहले बताए हैं इनको रट्टा मारें इनकी ब्लॉग लिखें इनकी पोस्ट बनाएं इनको अपनी पोस्ट में लिखें इनकी किताब छापें इनका हैं इनका पर्चा छापें इनको जगे जगे बोलें इनको जगे जगे है तो जल्दी काम करना पड़ेगा जैसे जैसे पुराना संग पुराना समट संग बापिस आता चला जाएगा वैसे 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 हमारी पताड़ना और हमारे दुख ऑर्टोमेटिक ऑर्टोमेटिक चले जाएंगे क्योंकि जिनके पास संग होता है उनके पास सारा सुख होता है और जिनके पास संग्ठन होता है उनके पास सारा दुख होता है ये आपको तैकरना है कि आपको सारा दुख चाहिए या सारा सुख चाहिए क्योंकि संग हमेसा शिकारी होता है और जो संग से बाहर लोग होते हैं वो शिकार होते हैं क्योंकि हमारा संग नहीं है इसलिए हमें लोग शिकार हमारा शिकार कर लेते हैं हमारा सब कुछ चला गया और जैसे जैसे संग बना सुरू हो जाएगा हम शिकारी हो जाएंगे फिर जाने की बजाए बापस हमारा आना सुरू हो जाएगा यही प्रकर्तिती का नियम है यही संग का नियम है और यही संग बाद है जो हमें बहुत तेशी सीखना है धन्यवाद संगन नमामी आप सभी से यह निविदन है कि अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगती है या बाकि वीडियो अच्छी लगी है और आपको लगता है कि धमकी वीडियो किसी को और मिलनी चाहिए या किसी को gift में भेजनी चाहिए या किसी भासा में convert करके आगे बढ़ानी चाहिए या प्रिंट में, किताब में छाबनी चाहिए या इसकी जो आडियो है उसे निकाल के भेजना चाहिए या इसका किसी पार्ट को इस्तेमाल करना चाहिए तो आपको लिबर्टी है, आपको छूट है ये सभी copyright free है आप अपने facebook पे, अपने page पे, अपने tutor पे या अपने handle पे, या link को कहीं भी share कर सकते हैं कहीं भी चला सकते हैं, आप YouTube पे चला सकते हैं अपने नाम से चला सकते हैं इसके लिए इजाज़त लेने की या पर्मिसल लेने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है आप इसको अपना मान के चलाएं क्योंकि धम सबका है हम जो बताते हैं, वो भगवान बुद्ध का है या महापुर्सो का है उन्ही की बात को सरल भासा में बताते हैं हमारा सिर्फ इतना right है इस पे कि हम इसको load कर देते हैं बाकी सारी ये पूजी आपकी है धन्यवाद संगं सरनं गच्छामी संगं सरनं गच्छामी तूथियं पी बुद्धं सरनं गच्छामी तूथियं पी बुद्धं सरनं गच्छामी दूतियं पी धम्मं मर्सेनु गच्छाम। दूतियं पी धम्मं सर्नं गच्छाम। दूतियं पी संगं सर्नं गच्छाम। दूतियं पी सर्नं सर्नं गच्छाम। ततियं पी गुद्धम सर्मं गच्छामी ततियं पी गुद्धम सर्मं गच्छामी